हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सब लोगों की डिमांड पर देखी, ठाकुर जी के लिए एक प्यारा सा ब्लैंकेट या बैडशीट लेकर आई हूँ, आप चाहें तो इसे बैडशीट में यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो ब्लैंकेट बना सकते हैं, C.M.C. डिजाइन का अगर आप चाहें तो अपने लिए स्टॉल या शोल भी बना सकते हैं, अगर कोई कवर बनाना है या कुशन कोई भी चीज़ आप इस तरह से बना सकते हैं, बहुत ही प्यारा और बहुत ही एज़ी पेटरन हैं और बहुत जल्दी आप इसको तयार कर सकते हैं चलिए हम अपना पेटरन तयार कर स्टार्ट करते हैं बहुत एजी है देखो मैं बता देती हूँ आपको पहले ये जितना भी बनाना है जैसे मेरे को ये ब्लैंकेट बनाना था तो मैंने इसको पहले मीजर किया अब हमें जितना भी ऐसे ताकि यहां ठाक आराम से ओढ़न में इजी रहे तो हमें जितनी भी लेंद बनानी है हमनी उसकी चैन बना लेनी है तो मैंने पहली यहां से यहां तक यह दस इंच का बनाया है तो मैंने दस इंच की चैन बना ली थी अब देखिए मैं आपको एक छोटा सा सेंपल बना कर दिखा रही हूँ देखी में थोड़ी सी चेन बना लेते हैं ये में थोड़ी सी चेन बना लेती हूँ ये देखे ऐसे हमने एकी वाली चेन बना ली है चेन बनाने की बाद अब हमें सबसे पहले इसमें पिंक कलर का ही बनाना है ये देखो ये वाला पिंक कलर वाला ये वाला हाथ बनाना है उसके लिए हमें सबसी पहले हमें एक डबल क्रोशिया बनाएंगे किनारे के लिए यह हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे यह देखो यह हमने यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बना लिया है ताकि हमारे किनारे बन जाए अब यहाँ यह देखिए यह हमने साथ फंदे बनाएंगे यह वाले एक, दो, तीन, चार, पांच, छें, साथ यह हमें साथ फंदे बनाने है तो हम यहाँ पर ऐसे डबल क्रोशिया लेंगे और यह देखो एक, दो, तीन, तीसरी चेंड में यहाँ पर यहाँ पर हम साथ डबल क्रोशिया बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छें, और एक, साथ यह मैंने साथ डबल क्रोशिया बना लिया है यह वाला स्टार्टिंग में अब हम इसमें यह देखो यहाँ हमने यह साथ डबल क्रोशिया बनाया है अब हम यह जो हमने साथ बनाये थे इसको तीन के बाद फिर से जोइंट कर देंगे एक, दो, तीन तीन चेंड के बाद हम इसको यहाँ पर जोइंट कर देते हैं यह हम सिंगल क्रोशिय से करेंगे ऐसे इस तरह से अब हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे और तीन चेन के बाद एक, दो, तीन फिर से हम यहाँ पर साथ डबल क्रोशिया के फंदे बनाएंगे पूरी सलाई हमें ऐसे ही बना लेनी है यह देखो ऐसे यह देखी मैंने फिर से 7 डबल क्रोशिया बना लिआ है और इसको हम फिर 3 चेन के बाद 1,2,3 तेन के बाद हम इसको फिर से जोइंट कर देंगे सिंगल क्रोशिये से ऐसे ही हमें यह पूरा बना लेना है फिर हम 3 चेन के बाद 1,2,3 यहां हमारे पूरे नहीं आ पाएंगे, इसलिए हम यहां साथ की जगा चार डबल क्रोश्या बनाएंगे यह देखी, लास्ट में हमने कीवल चार डबल क्रोश्या बनाया है अब हम इसको ऐसे उल्टा कर लेंगे और यहां पर हम यहां से यहां तक चार चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार यह हमने चार चेन बनाई है और हम इसको यहां पर जो हमने पहले किया था सिंगल क्रोंशिय से जोइंट कर देंगे ऐसे ये, हमने जॉइंट कर दिया, अब हम फिर से चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, ये हमने चार चेन बनाई और जो इनकी सेंटर का था, जो हमने साथ डबल क्रोशे बनाए थे, एक, दो, तीन, चार, ये जो चोथे नमबर पे है, इसमें हमने इसको एड कर दिया, ऐस फिर से हम चार चेन बनाएंगे और यहां एड कर जोईंट कर देंगे इसको ऐसी ही हम अरब चार-चार चेन में जोईंट करते जाएंगे ये फिर सी हम चार चीन बनाएंगे एक दो तीन चार फिर सी यहां चोथे वाले में जोइंट कर देंगे फिर चार बनाएंगे एक दो तीन चार और इस बार हम यहां जोइंट कर देंगे इसको इस तरह से हमारे दो हाथ यह कंप्लीट हो गए है ऐसे अब हम यह धागा छोड़ देंगे और दूसरी शेड़ वाला वूल यूज़ करेंगे यह देखो अब हमने शेड़ वाला वूल ले लिया है तो हम यहां पर इसको डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे और यहां हम इसको शुरू में यह देखो हमारा ऐसे आ रहा है तो सबसे शुरू में हम यहां पर ऐसे क्रोशिया डालेंगे और यहां पर इसके एक एक बार और डालेंगे इसी में इसी में डालेंगे ऐसे दो एक बार और डालेंगे तीन और एक बार और डालेंगे चार ये हमने चार बार डाला सारे फंदों को ऐसी हम एक साथ निकाल लेते हैं ठीक है अब हम इसमें चार चेन बनाएंगे पाँच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और एक, पाँच ये हमने पाँच चेन बनाई और अब हम यहाँ, यह देखो, यहाँ पर, जहाँ पर हमने इसको जॉइंट किया था, इसमें, यहाँ, यह नीचे वाले में, यहाँ पर हम फिर से उसी तरह से, एक, दो, तीन, और एक, चार, चार बनाएंगे, और इसको हम फिर से ऐसे बंद कर देंगे, ऐसे, एक और बनाएंगे हम ऐसे ही सीम, एक, दो, तीन, और एक, चार, और यह हम फिर से एक बार इसको बंद कर देंगे, ऐसे, ऐसे ही हम फिर से पाच चेन बनाएंगे, और यहाँ पर इसी तरह से दो यह बना लेंगे, अगर आपका हाथ थोड़ा ज़्यादा टाइट है, तो आप यह चेन बनाएएगा, मेरा हाथ थोड़ा लूज है, यह चेन में इसलिए मैंने पाच बनाएंगे, यह देखी, यह मैंने यह भी बना लिया है, और लास्ट में हम यहाँ पर एक बनाएंगे, यह हमने दो इसलिएंदों का यह एक बनाएंगे, यह देखी हमारा इस तरह से यह वाला हाथ तयार हो गया है, अब हम इसको ऐसे उल्टा करेंगे, और उसी तरह से पहले हमने एक दो तीन और एक चार चेन बनाए, शुरू में हम चार चेन बनाएंगे, और इसको यहाँ से जोइंट अब हम यहां से यहां तक साथ चेन बनाएंगे यह हमने साथ चेन बनाई और इसको यहां पर जोइंट कर दिया फिर से साथ चेन बनाएंगे और यहां पर जोइंट कर देंगे यह देखे इस तरह से हमारे यह वाले भी दोनों हाथ कम्प्लीट हो गए हैं अब हम इधर आ गए हैं सीधी सलाई पर और यहां पर अब हम धागा चेंज करेंगे और हम फिर से पिंक वाला धागा लगाएंगे ये देखे पिंक धागा लगाने के लिए हम इसमें से पहले ऐसे डबल क्रोशिया बनाएंगे ये और इस बार शुरू में पहले हमने यहां पर साथ बनाये थे डबल क्रोशिया इस बार हम चेंज कर देंगे इस बार हम इसमें यहां पर यहाँ पर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ में चार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ यह देखो मैंने चार डबल क्रोशिया बना लिया है अब हमें यह ध्यान दीजिएगा देखो यहाँ यह जो इसमें हमने यहाँ पर जहां से हमने चेंड यहां जाएंगे हम इसमें ऐसे हम आप नीचे हाट डालेंगे इसमें जहां हमने पहले यह चेंड को जोइंट किया था इसके नीचे वाले पार्ट में यहां जाएंगे और यहां से एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे ऐसे यह देखो और अब हम फिर से साथ डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे यह डबल क्रोशिया हमें इसके सेंटर में बनाना है यहां पर मैं यहां साथ डबल क्रोशिया बना लेती हूँ यह देखो यह मैंने साथ डबल क्रोशि बना लिया है और अब हम फिर से ये इसमें हमारा ये दिखाई दे रहा है यहां आ गए हम और यहां पे हम सिंगल क्रोश्या बनाएंगे ऐसे ये हमने सिंगल क्रोश्या बना दिया अब हम फिर से साथ डबल क्रोश्या बनाएंगे इसमें ये देखो ये मैंने साथ डबल बना लिया है और अब हम इसको लास्ट में यहां पर जॉइंट कर देंगे यह देखो ऐसे इस तरह से यह हमारा डिजाइन तयार होता जाएगा यह देखो अब हमारा उल्टा हाथ फिर से सेम रहेगा कि हम पहले चार चेन बनाएंगे फिर इसको यहां जॉइंट करेंगे फिर चार चेन बनाएंगे यहां जोइंट करेंगे फिर चार चेन बनाएंगे यहां जोइंट करेंगे फिर चार चेन बनाएंगे यहां जोइंट करेंगे और सीधा हाथ हमारा फिर सेम रहेगा यह देखो ऐसे सीधे हाथ के लिए इस बार हम यहां पर pahalay चार चेन बनाएंगे और फिर यहां पर इस जगह बनाने होते हैं हमें मैं बनाकर दिखा देगा यह दिको यह हमने उल्टा हाथ कम्प्लेट कर लिया है अब हम फिर से सीधे हाथ पर आ गए है और अब हमें फिर से धागा चेंज करना है तो इस बार हम पहले ऐसे इसमें अब इस बार चार चेंड बनाएंगे एक, दो, तीन, चार एक बार हमें ये सिंगल बनाना है ये बदाम जैसा लगता है और एक बार चार चेन बनानी है और अब हम यहाँ पर यह देखो यहाँ पर यह है देखिए अब हमें इसमें इसका यह जो फंदा है यह यहाँ पर यह फिर आप ऐसे एक बार हमें यहाँ पर बनानी है यह चार हमें इधर बना लेते हैं हम यह जो बीच का सेंटर का यह जो निजर आ रहा है इसके अंदर हमें पहले चार बार निकालना है एक दो इसके अंदर चार बार निकालेंगे यह देखो हमने चार बार निकाल लिया और अब हमें ने इसको ऐसे बंद कर दिया एक और बनाएंगे हम इसी के अंदर से, चार का फिर से बनाएंगे, ऐसी, ये देखो, इस तरह से, ये बन गया, अब हम फिर से, अब हम फिर से, पांच या छे चैन बनाएंगे, और इस बार हम इसमें ये बादाम, जो ये बादाम वाला डिजाइन है, वो इसमें बनाएंगे, फिर पांच या छे चैन बन आएंगे क्योंकि इस बार ये पूरा है और यहां पर लास्ट में फिर से हम एक बादाम बना देंगे इसी तरह से ये डिजाइन हमारा आगे कंप्लीट होता जाएगा आप ये डिजाइन जरूर ट्राइ कीजीएगा बहुत एजी है और बहुत जल्दी आप ये वाला तैयार कर सकते हैं ये देखिए अगर आप इसे लेडिज मफलर में एकिसी पाइदान में बैड़ शीट में किसी चीज में भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं मैंने छोटा मेरे को प्रोजेक्ट बनाना था इसलिए मैंने इसको ठाकुरजी के ब्लैंकेट के रूप में वार बेद्टरी झाल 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 झाल